नमस्कार दोस्तों संध्या वेज किचन में आपका स्वागत है आज मैं सूजी के दही बड़े की रेसिपी आपके साथ सेयर करने जा रही हूँ जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में वो बहुत ही टेश्टी लगता है तो चलिए सामागरी देख लेते हैं कि क्या क्य लगती है कतोरी सूजी दही हरी चटनी लाल चटन що इमली की चटनी है काला नमक साथा नमक जीरा साइव अब बना लिया है लाल मिरची पावडर और ये खाने वाला सोड के नाप करकी लिए ढवें गहर की जमे हुई दाही है और इन दोनों चीजों से मिक्स कर लेंगे थोड़ा से पाने ढालेंगे, अब हम डालनेंगे मिठा सोडा, ठाने वाला, साधा नमाग, काला नमाग, थोड़ा से पाने और एड़ करेंगे इसमें तो इसमें सारी चीजें मिल चुकी है और अब हम इसे ढख करके 10 मिनट रेष्ट करने के लिए रख देंगे तक सूजी का बैटर हमारा रेष्ट कर रहा है जब तक हमने तेल चढ़ा दिया है गैस पे और तेज फ्लेम में ताकि तेल हमारा अच्छा गरम हो जाए तो जो यह सूजी का हमने बैटर तयार किया था तो यह फूल गया है देखिए हमने पानी लगा लिया है हाथों में और इसको हम इस तरीके से उठाएंगे और इस तरीके हम थेली में नहीं रखना है मूलियों के बीच में रखना है यह और गोल सेब दे देंगे इसे और अब ह ओल्हें सर्सो को तेली योज कर सकते हैं लेकिन हम सर्सो का ही तेल से बड़े बनाते हैं तो से बहुत अच्छा ना आता है प्सक्राइब देश्ट को मीडियम ट्रं मेरा का उसका अच्छे से अंदर पक जाए जादा आगर हम तेज्ट तो कर्फ डेंगे तो बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कर्षे रह जाएंगे तो इसलिए हम इसे मेडियम में ही रखेंगे इस तरीके से पढ़ आलेंगे थोड़ी देर हो गई है तुरंत लेंगेज यह मारे बड़े इसstesने अधे कि हमने सोब बड़ा निपाल्थिय डिया ईससे नमक अब ऐने दोभिस यह पालएगी घ्मारे बड़े टूब गोल्डन ब्राउंड हो गये हैं अब हम इने निकाल लेंगे बर्तर में इस तरीके से हम किनारे में लगाएंगे ताकि पूर जो इसका तेर है वो निथर जाए जो ने यह पानी तयार किया था नमक डाल करके इसमें अब हम डाल देंगे अपने बड़े इस तरीके से थोड़ी देर इसे रहन देंगे इसी में फ्रेक को हटाएंगे और तो यह देखिए फूल गया है तो हम इसका इस तरीके से दबा करके पानी निकाल देंगे पूरा ज्यादा देर तक नहीं फूलाए रखना है नहीं तो पूरा यह टूट जाएगा टूटना नहीं चाहिए तो देखिए कैसे पानी निकल रहा है पूरा अंदर से इस तरीके से अच्छे से दबा लेंगे नहीं तो अंदर पानी भरा रह जाएगा तो इसका टेश्ट और अब आलेंगे हाई चटनी सब्सक्राइब और ने अगर में बनाया है इसकी लिंक मैं के डिस्क्रिप्टब्सन में तो आप छेप करेंगे किस तरीके से बनाते हैं और जीरा पाउडर तो जीरा को भून करके इसका पाउडर बना लिया था लाल मिच्ची पाउडर सेधा नमा तो ये देखे हमारे दही बड़े बनकर के तयार हो गए है ये हमारे बहुत ही टेश्टी और नरम दही बड़े बनकर के तयार है बनाने में बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने में बहुत ही टेश्टी लगते हैं अगर आपको हमाई रेसीपी अच्छी लगे तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए उसके बगल में छोटी सी घंटी है उसको दबाना बिलकुल मत भूलिए ताकि हमारे नए नए रेसीपी के वीडियो आपको सबसे पहले मिले